हेलो बच्चा party, welcome back to my YouTube channel. इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताना चाहता हूं कि अगर आप CMA foundation के बच्चे हैं और आप न्यू सिलेबस के अंदर अपना एग्जाम देने वाले हो तो एक पॉइंट ऑफ व्यू आपका क्लियर कर दूं मैं फर्स्ट ऑफ ऑल कि अगर आप लोग, आपको पता होगा आप रजिस्टर किए हो, अगर आप लोग ओल्ड सिलेबस में रजिस्टर करके रखे हो तो अगेन जून एग्जाम, चाहे आप पहले एग्जाम दिए हो ना दिए हो, मेडिकल रीजन हो, आपका अटेम्प्ट लगा हो या what ever reason, अगर आप ओल्ड सिलेबस में रजिस्टर्ड हो, कैसे पता चलेगा आपको बुक्स ओल्ड सिलेबस की आई होगी, ठीक है। आपका रजिस्ट्रेशन डिटेल्स जो है इंस्टीट्यूट की वेबसाइट में आप देख सकते हो, वहां पर ओल्ड सिलेबस मेंशन्ड होगा, 2016 सिलेबस मेंशन्ड होगा। तो अगर 2016 सिलेबस वाले बच्चे हो तो आपको अभी जो एग्जाम होने वाला है जून में और दिसंबर में, उसमें ओल्ड सिलेबस के अंदर एग्जाम देना है, आप कोई भी अटेम्प्ट दे रहे हो तो। दिसंबर के बाद इंस्टीट्यूट डिसाइड करेंगे, मतलब उन्होंने कहा है कि उसके बाद वो ओल्ड सिलेबस के अंदर कोई भी एग्जाम नहीं लेने वाले। तो that simply means अगर आप ओल्ड सिलेबस में ऑलरेडी रजिस्टर्ड हो तो आप ओल्ड सिलेबस में एग्जाम देने वाले हो। अगर आप लोग अभी रिसेंटली रजिस्ट्रेशन करवाए हो फाउंडेशन के लिए तो 100% आप न्यू सिलेबस में एग्जाम दे रहे हो, उसमें कोई डाउट नहीं है, क्योंकि अभी जितने भी रजिस्ट्रेशन हो रहे हैं सारे बाय डिफॉल्ट 2022 न्यू सिलेबस के अंदर ही रजिस्ट्रेशन हो रहे हैं, ठीक है। ये बात समझ में आ गई। सेकंड बात, आप लोगों का जो ओल्ड सिलेबस वाले बच्चे हैं वो तो पुरानी प्लेलिस्ट जो मेरी बनी हुई है ऑलरेडी अकाउंट्स के लिए, मैथ्स के लिए, लॉ के लिए, इकोनॉमिक्स, मैनेजमेंट, एथिक्स, सबके लिए रेफर कर सकते हैं। बात करते हैं जो न्यू सिलेबस वाले बच्चे हैं उनके सब्जेक्ट में बेटा कुछ चेंजेस आए हैं, कुछ चेंजेस नहीं, थोड़े ज्यादा चेंजेस हम बोल सकते हैं। तो let's talk about फटाफट से ऑल सब्जेक्ट्स के बारे में। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मेरा फोकस रहेगा मैथ्स और अकाउंट्स के अंदर पे। तो मैथ्स और अकाउंट्स के अंदर मैं तुम्हारी न्यू प्लेलिस्ट बनाने जा रहा हूँ। अब वो जो न्यू प्लेलिस्ट होगी उसके अंदर ब्लेंड होगा। मैंने ऑलरेडी जो नए लेक्चर्स अपलोड किए थे पिछले साल, वो सारे लेक्चर अमेंडेड लेक्चर है as per your latest syllabus, ठीक है। तो उन लेक्चर्स के साथ में मेरे को कुछ चेंजेस भी करने हैं और वो चेंजेस में मैं CMA की पूरी मॉड्यूल फिर से सॉल्व करके नया रिकॉर्डिंग डालने वाला हूँ। तो एक पुरानी रिकॉर्डिंग हुआ करती थी मेरी, वो अभी भी चैनल पे है, पर मैं फिर से पूरा CMA का मॉड्यूल, पूरा अकाउंट्स और मैथ्स का CMA का मॉड्यूल फिर से रिकॉर्ड करके डालने वाला हूँ, इंक्लूडिंग ऑल the chapters, ठीक है। तो मैं सारे चैप्टर्स के तुम्हारे बेसिक्स के एमसीक्यूज, एक्स्ट्रा क्वेश्चन बैंक जो मैं कराता हूँ, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है यार। तुम लोग मॉड्यूल के क्वेश्चन सारे करोगे, प्लस तुम लोग बिट्स क्वेश्चन सारे करोगे, प्लस जो मैं एक्स्ट्रा क्वेश्चन करा रहा हूँ वो तुम सारे करोगे, ठीक है। मेरे एक्स्ट्रा क्वेश्चन के जो सोर्सेज रहते हैं वो डिफरेंट सोर्सेज रहते हैं regarding your mock test papers, your previous year question papers, वहां से मैं पिक करके लाता हूँ। कुछ अच्छे क्रीम टफ क्वेश्चंस भी होते हैं उसके अंदर और कुछ बहुत स्ट्रीमलाइन इजी क्वेश्चंस भी होते हैं और कॉमन सेंस वाले क्वेश्चन भी होते हैं। तो ये सारे क्वेश्चन मैं कवर करता हूँ। वीडियो की quality top of the line है, you can directly compare with any of the paid lectures which is available in the market, आपको बेटर क्वालिटी ही फील होगी। ये मेरे तरफ से भाई मेरा कॉन्फिडेंस है अपने लेक्चर्स को लेके। तो मैं आपको फिर से बता देता हूँ, जो आपकी न्यू मॉड्यूल आई है उसमें मेरा पहला फोकस है मैथ्स और अकाउंट्स। तो मैं पूरा मैथ्स इंक्लूडिंग स्टैट्स और पूरा अकाउंट्स का पूरा मॉड्यूल फिर से रिकॉर्ड करके डालने वाला हूँ, ठीक है। पूरा पूरा रिकॉर्डिंग आएगा, ये लाइव नहीं लेने वाला हूँ मैं, because live के लिए मेरे पास अभी टाइम नहीं है, तो I will just record and upload accordingly, ठीक है। तो ये मैं नई प्लेलिस्ट बनाऊंगा, तुमको जब भी चैनल में रेफर करना है, तुम न्यू सिलेबस वाले बच्चे हो, एक हफ्ता भी रुक जाओ, फरवरी एंड होने के बाद, फरवरी एंड तक भी मैं रुकने नहीं बोलूंगा।
आप प्लेलिस्ट सेक्शन चेक कर लेना with in two to three days, ये बोल सकते हो तुम, within two to three days playlist section के अंदर आपको वो न्यू प्लेलिस्ट न्यू सिलेबस के नाम से वहाँ मेंशन रहेगा क्लियरली, न्यू सिलेबस के लेक्चर्स हैं, न्यू सिलेबस वाले बच्चों को ये लेक्चर देखने हैं, न्यू सिलेबस के लिए आप कर सकते हो। बाकी जो बच्चे दो तीन दिन की बात है, बस दो तीन दिन तक अगर आपको फिर भी अपनी पढ़ाई कंटिन्यू रखनी है तो you can refer that updated playlist for June 23 attempt जो मैं पिछले साल डाला था, उसमें से बहुत सारे बेसिक्स के लेक्चर जो है वो वही होने वाले हैं, क्योंकि basics are going to be same intact, ideal, and the extra question banks are also going to be same. But my first focus in on maths and accounts, then for further chapter, then for further subjects I will notify you time to time कि कब कब क्या क्या आने वाला है। तो ये दो चीजें हैं, तो तुम्हारे CMA foundation का न्यू सिलेबस के सारे लेक्चर्स तुमको मिल जाएँगे, अपडेटेड मिल जाएँगे, तुम्हारे अटेम्प्ट के पहले मिल जाएँगे, ये मेरे तरफ से श्योरिटी है। तो बस इस वीडियो को तुमको शेयर करना है, वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दो, चैनल को सब्सक्राइब कर दो ताकि वीडियो आए तो तुमको पता चलते रहे। इनिशियली सारे वीडियो अनलिस्टेड रहेंगे तो प्लेलिस्ट सेक्शन में ही दिखेंगे, मेरे चैनल का जो प्लेलिस्ट सेक्शन है वहीं पर दिखेंगे। मैं स्लोली स्लोली उनको पब्लिक करते जाऊँगा, पर वो सारे वीडियो अनलिस्टेड रहेंगे, सारी वीडियो तुमको दिखेगी, एक बार में सारी वीडियो दिख जाएगी, लेकिन वो अनलिस्टेड रहेगी, तो धीरे धीरे मैं उसको पब्लिक करते जाऊँगा। ठीक है बच्चा पार्टी, बस इस वीडियो में इतना ही। God bless you, take care and all the best for your preparation. Bye bye.